अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टली प्राइम का ये वीडियो क्रेडिट नोट में जीलस्टी के साथ किये जाने वाले कुछ मुख्य ट्रांजेक्शन्स के बारे में हैं इस वीडियो को हमने दो पार्ट्स में बनाया है पहले पार्ट में हम आपको कुछ महत्पून ट्रांजेक्शन्स के बारे में बता चुके हैं इस वीडियो में हम कुछ और ऐसी परिस्थितियों के बारे में बताएंगे जिनमें क्रेडिट नोट बनाया जाता है जैसे हमने customer को कोई माल बेचा और customer को माल प्राप्त होने पर उसने बताया कि हमने जितनी quantity का बिल बनाया है माल उससे कम quantity में प्राप्त हुआ है तो इस गलती को सुधारने के लिए credit note बनाया जाता है दूसरी स्थिती है जब supplier customer को माल बेचता है और उस समय दोनों के बीच due date के अंदर payment करने पर किसी प्रकार के discount के बारे में बात हो जाती है तो उस discount को देने के लिए तीसरी स्थिती है कि जब हमने किसी customer को उधार माल बेचा था तो उस समय उसे शेगर payment करने पर किसी तरह का discount देने के बात नहीं हुई थी पर हमें व्यापार में liquidity की परिशानी यानि नकदी की कमी हो रही है तो हमने उस customer से कहा कि यदि आप तीन दिन में payment कर देंगे तो हम आपको किसी निश्यत प्रतिशत से discount दे देंगे तो इस तरह का discount देने के लिए भी credit note बनाया जाता है आईए बात करते हैं पहली condition की हमने customer को कोई माल बेचा और customer को माल प्राप्त होने पर उसने बताया कि हमने जितनी quantity का बिल बनाया है माल उससे कम quantity में प्राप्त हुआ है तो इस गलती को सुधारने के लिए credit note बना लेते हैं इसको समझने से पहले हम अपने customer का sales bill बना लेते हैं हमने 1 दिसंबर को दीपक ट्रेडर्स को 14,000 रुपए प्रतिनक के भाव से 5 नग मॉनिटर उधार बेचे जिस पर 9 प्रतिशत से CGST और 9 प्रतिशत से SGST चार्ज किया 2 दिसंबर को दीपक ट्रेडर्स ने हमें कहा आपने जो मॉनिटर भेजे थे उनका बिल तो 5 मॉनिटर का था पर बॉक्स में 3 ही मॉनिटर निकले क्रप्या आप इस गलती को ठीक कर लें अब हमने अपने यहां stock चेक किया तो 2 मॉनिटर stock में ज्यादा थे यानि गलती से हमने पार्टी को माल कम ही भेजा था और बिल ज्यादा का बना दिया था तो आईए इस गलती को ठीक करने के लिए क्रेडिट नोट बना लेते हैं क्रेडिट नोट के लिए हम alter और F6 प्रेस करेंगे F2 प्रेस करके डेट चेंज कर लेंगे पार्टी अकाउंट नेम में दीबग ट्रेडर्स सेलेक करना होगा ओरिजिनल इन्वोईस नंबर में हमें अपना वो बिल नंबर टाइप करना होगा जिसमें गलती से माल कम गया है और यहाँ पर उस बिल की डेट टाइप करेंगे लेजर अकाउंट में हमें Sales अकाउंट सेलेक करना है क्योंकि हमने गलती से जो ज्यादा cell दिखा दी है अब हम उसे कम करना चाहते है आईटम में हम Monitor सेलेक कर रहे हैं यहां हमें वो quantity type करनी है जो customer को कम प्राप्त हुई है और यहां rate में हम वो rate डाल रहे हैं जो हमने उसे माल बेशते समय बिल में लगाए थे अब चुकि हम अपनी cell कम कर रहे हैं तो उसका text भी कम करना होगा उसके लिए हम CGST और SGST के laser select करेंगे provide GST details को yes करेंगे reason में correction in invoice select करेंगे यदि customer से हमें इसका debit note प्राप्त हो गया है तो buyers debit note number में उसका number type करेंगे और यहां पर उसकी date type करेंगे और यदि customer का debit note प्राप्त नहीं हुआ है तो जब प्राप्त होगा तब हम voucher को edit करके यहां पर details डाल देंगे अगेंस्ट reference में हमें अपना वो bill number select करना होगा जिस bill में माल कम गया है यहां हम narration में इस credit note को बनाने का कारण टाइप करेंगे और इस entry को save कर लेंगे आएब इसका प्रभाव GSTR 1 पर देख लेते हैं पहले period change कर लेंगे यह देखिए हमने उसे जो 5 monitor का bill बना कर दिया था वो यहां पर दिखाई पड़ रहा है और हमने भूल सुधार के लिए जो credit note बनाया उसका amount और tax यहां minus में दिखाई पड़ रहा है आईए अब monitor की stock summary भी देख लेते हैं यह देखिए outward में पहले जो 5 monitor का bill बनाया था वो दिखाई पड़ रहा है और उसके नीचे हमने अपनी गलती को सुधारने के लिए जो credit note बनाया है वो दिख रहा है चलिए अब बात करते हैं दूसरी condition की अगर कोई party due date के अंदर ही payment कर देती है तो उसे discount देने के लिए भी credit note बनाया जाता है यहां पर हम आपको ध्यान दिला दें credit note की video का ये जो part है वो debit note video के part 3 के बिलकुल विपरीत है उसमें हमने customer द्वारा debit note बनाना बताया है और इसमें हम supplier द्वारा credit note बनाना बता रहे हैं इसलिए इस अच्छे से समझने के लिए पहले उस video को ज़रूर देख लें इस condition को समझने के लिए पहले हम 2 December को अपने customer वासू ट्रेडर्स का एक बिल बना रहे हैं इस बिल की due date हम 31 December 2021 दे रहे हैं इसमें हम उसे 13,000 रुपए के भाव से 3 नग printer, 12,000 रुपए के भाव से 2 नग monitor और 6,000 रुपए के भाव से 1 नग sewing machine उधार बेच रहे हैं इसमें हम IGST लगाएंगे क्योंकि ये हमारे प्रदेश के बाहर की party है माल बेचते समय ही हमने कस्टमर को कहा था भाव इस बिल की due date 31 December है यदि आप इस तारिख तक payment कर देंगे तो हम आपको 1000 रुपए का discount देंगे पासू ट्रेडर्स 31 December 2021 को आया और बोला 1000 रुपए discount काट कर इस बिल का payment ले लीजिए तो चलिए पहले इस discount का credit note बना लेते हैं जैसे ही हमने credit note बनाना शुरू किया तो हमें याद आया कि यदि हम item invoice mode में credit note बनाते हैं तो हमें इस 1000 रुपए को तीनों item की value के हिसाब से divide करना होगा और फिर जैसा कि अभी तक हमने आपको बताया है हर item के साथ amount डाल कर entry करना होगी अब सवाल ये है कि ये तो सिर्फ तीन ही item है मान लो बिल में 20 items होते तो हर item का discount बांटना थोड़ा मुश्किल होता इसलिए अच्छा होगा कि हम इस entry को item invoice mode की जगर accounting invoice mode में कर लें voucher बनाने के पहले हमें कुछ configuration करना पड़ेगा उसके लिए F12 प्रेस करेंगे यहाँ से modify tax rate details of GST पर जाना होगा और इस option को yes करना होगा अब इस screen को accept कर लेंगे आईए अब आगे बढ़ते हैं यहाँ party का नाम select करेंगे यहाँ हम अपने जिस bill के against discount दे रहे हैं उसका bill number और date type करेंगे particular में cash discount on sales का ledger select करेंगे हमने यह ledger नहीं बनाया है तो इसे बना लेते हैं हम यह ledger sales account group के अंतरकत बनाएंगे क्योंकि हम sales पर discount दे रहे हैं अब यहाँ amount type करके enterprise करेंगे यह देखे ऐसा करते ही एक नई window tax classification details की आ गई है यदि आपकी window इस तरह की दिखाई पड़ती है तो ठीक है पर अगर इसके स्थान पर वो इस तरह की दिखाई पड़े तो f12 की press करें अब यहाँ पर दिखाई पड़ रहे options में से allow override accessible value और override tax rate को yes कर लें और इस window को save कर लें यहां classification oblique nature में space bar press करेंगे natures of transaction में से हम जिस तरह की cell के against credit note बना रहे हैं वो select करेंगे जैसे यदि हमारी ये cell इंट्रा स्टेट सेल होती यानि राज के अंदर की गई cell होती तो उसके लिए यहां हम cells taxable select करतें ध्यान रखें intra-state cells के लिए हमेशा cells taxable select करना होता है चुकि हमारी ये cell inter-state cell यानि राज के बाहर की गई cell थी इसलिए यहाँ पर हम inter-state cells taxable select कर रहे हैं साथ ही यहाँ हमें एक calculation करना होगी जैसा कि आप बिल में देख रहे हैं माल का मुल्य है 69,000 रुपीज और उस पर GST लगा है 12,060 रुपीज, तो हमें सभी आइटम्स पर मिला कर average tax rate निकालना होगा, इसका formula है tax का average rate is equal to GST by माल का मुल्य into 100, अब यहाँ पर GST है 12,060 रुपे, माल का मुल्य है 79,000 रुपे into 100 is equal to tax rate आया 17.48%, यहाँ पर average tax rate निकालने का कारण ये था कि बिल में अलग-अलग tax rate के items थे, माल लिजे यहाँ सभी items 18% tax rate के होते, तो हमें इस तरह की कोई calculation नहीं करना पड़ती, हम सीधे 18% लेकर आगे बढ़ जाते, हम integrated tax में 17.48 टाइप करेंगे, फिर enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, अब particular में हम IGST का laser select करेंगे, यह देखिए tax अपने आप calculate हो गया है, यहाँ provide G GTSD details को yes करेंगे, reason में post self discount select करेंगे, buy us debit note में customer का debit note नमबर और यहाँ उसकी date type करेंगे, अभी हमारे पास customer की debit note की details नहीं है, इसलिए हम इसे blank छोड़कर आगे बढ़ेंगे, against reference में वो bill number select करेंगे, जिस पर हम discount दे रहे हैं, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर narration type कर देंगे, यह देखिए जैसे ही हम इस voucher को accept करने गए, यहाँ पर एक छोटी window आ गई है, इसमें तीन options हैं, जिसमें हमें accept without conflicts, यानि बगैर किसी विवाद के स्विकार क के लिए O प्रेस करेंगे और इस entry को सेव कर लेंगे, आए अब इसकी report GSTR1 में देख लेते हैं, यहाँ credit oblig debit notes पर जाकर enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ वासू ट्रेडर्स का credit note दिखाई पढ़ रहा है, जिसमें उसका discount amount और उसका tax माइनस हो रहा है, आए अब बात करते हैं आखरी condition की, इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं, आपको ध्यान होगा, हमने अपनी customer अशोक ट्रेडर्स को 2 अप्रेल को 17,700 रुपए का माल उधार बेचा था, जिसका bill number 2 है, माल बेचते समय हमने किसी भी तरह के discount या incentive की कोई बात नहीं की थी, पर आज 31 December तक हमें उसका payment प्राप्त नहीं हुआ है, हमने उससे कहा, हमें नकदी की दिक्कत है, तो यदि आप इस bill का payment तीन दिन में कर देंगे, तो हम आपको 5% discount दे देंगे, वो हमें आज ही payment देने के लिए तयार हो गया है, तो आईए इस 5% discount का credit note बना लेते हैं, यहाँ पर एक बात ध्यान रखें कि जब हम माल बेचते समय ही, कस्टमर से discount समबंधित कोई agreement करते हैं, तो इस तरह का discount देते समय उसके साथ GST भी लगाते हैं, इस तरह के discount को sales में से कम किया जाता है, और ऐसा करने के लिए discount का ledger, sales account group के अंतरकत बनाया जाता है, पर यदि हमने माल बेचते समय discount का कोई agreement नहीं किया, और बाद में हम उसे किसी कारण से discount दे देते हैं, जैसा कि अभी हमने बताया, तो उस पर GST नहीं लगाते हैं, साथ ही इस टाइप के discount का ledger हम indirect expenses के अंतरकत बनाते हैं, इस तरह के credit note को हम accounting invoice mode में बनाते हैं, यदि आपका voucher इस mode में हैं तो ठीक, नहीं तो accounting invoice mode में कर लें, सबसे पहले date चेक कर लें, पार्टी अकाउन नेम में हम अशोग ट्रेडर सेलेक कर रहे हैं, ओरीजिनल invoice नंबर के आगे हम अपने उस बिल का नंबर टाइप कर रहे हैं, जिस बिल पर हम उसे discount दे रहे हैं, और यहां उस बिल की date टाइप कर रहे हैं, पाटिकुलर में हमें discount allowed का लेजर सेलेक करना है, जो की बना हुआ नहीं है, तो इसे बना लेते हैं, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था, यह लेजर indirect expenses group के अंतरगत बनेगा, अब यहां is GST applicable को not applicable करना होगा, अब enterprise करते हुए इसे save कर लेते हैं, यहां amount में हमें वो amount टाइप करनी होगी, जो हम उसे discount के रूप में कम कर रहे हैं, हम 17,700 रुपए के बिल पर 5% के हिसाब से 885 रुपए यहां पर टाइप कर रहे हैं, ध्यान रखें यहां हम GST का कोई भी लेजर सेलेक्ट नहीं करेंगे, यहां against reference में वो बिल नंबर सेलेक्ट करें जिस पर discount दे रहे हैं, अब यहां पर narration टाइप कर दें और अब इस entry को save कर लें, ध्यान रखें इस credit note में हमने किसी तरह का GST नहीं लगाया है, इसलिए GST की किसी भी report पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा, credit note की इन दो वीडियो में हमने कुछ मुख्य transactions बताए, इसी तरह आप अपनी जरूरत के अनुसार और भी कई transactions credit note में record कर सकते हैं, इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि stock group पर GST कैसे enable करते हैं और उसे क्या फायदा है, आज की वीडियो में बस इतना ही तन्यवाद।